वेलकम क्लास 11th in today's class students in our previous class we have discussed about economy agriculture urbanization and commerce of Islamic world नम लोग ने Islamic world के economy के बारे में पढ़ा different economical activities के बारे में कि किस तरह से वहां पर एक वास्ट एरिया को रूल करने के लिए कौन-कौन से economic activities हो रहे थे और किस तरह से resources को use किया जा रहा था and today we will continue our study with learning and culture of Islamic world हम पढ़ेंगे कि Islamic world के culture क्या था learning कैसी थी उस time पर जिस समय हमने की बात हमने इस chapter में करा हुआ है ना तो सब कुछ हम पढ़ेंगे यह हमारा last topic होने वाला है लेकिन यह topic क्योंकि थोड़ा सा ज्यादा lengthy है यहां पर बहुत ज्यादा चीजें हैं बहुत ज्यादा चीजें discuss करने को हैं तो हम इसे दो and culture हम लोगों ने पढ़ा कि जिस तरह से बहुत ज्यादा एरियास का expansion होना शुरू हो जाता है मुस्लिम हिस्ट्री में इस्लामिक हिस्ट्री में इस्लामिक शेत्र जो हमारा था इस्लामिक वर्टा वो बढ़ता जाता है और यहां पर different religion के लोग added होते जाते हैं है यानी society के अंदर बहुत सारे अलग religion के लोग देखने को मिलते हैं अब יह सारे लोग एक दूस रेके सास्त कांडेट करते हैं मुस्लिम के साथ चाहते हैं जो कि मुस्लिम रूछर्स यहां पड़ती उनके लोगों के साथ कांडेट करते हैं और contact करने के बाद अब जब सब लोग मिलते हैं तो कुछ common questions थे जो सब के मन में आ रहा था जो मुस्लिम से पूछना चाहते थे हैं क्योंकि मुस्लिम सब को जोडने की बात कर रहे थे वो चाहते थे कि सभी इसलाम में convert हो जाएं तो उसके लिए कुछ questions थे common questions जो लोग उनसे पूछते थे और वो सभी लोग obliged थे सभी बात देते बिलकुल उन सभी चीजों के उन questions को answer करने के लिए जैसे कुछ common questions क्या थे कि लोग यह पूछते थे कि God कौन है या फिर God को हम से क्या चाहिए God क्या चाहते हैं कि हम किस तरह के work करें किस तरह के activities करें और हमारे इस तरह की creations जो God ने बनाया हुआ है उसके पीछे का God का aim क्या है कुछ यह common questions थे जो सभी लोग जानना चाहते थे अब इस time पर यह सारे जो जो Muslim learn करे हुए लोग थे जो बहुत जादा knowledge लोग थे जो बहुत जादा ग्यानी लोग थे उस time के जो scholars थे जिनको Islamic जो knowledge थी वो बहुत जादा अच्छे से पता थी है न वो सभी लोग क्या करते थे इन सब का answer देते थे वो सब को जोड़ने के लिए सब के questions का answer करते थे और सब की curiosity को शान्त करते थे सबके जो queries होते थे doubts होते थे उनको solve करते थे जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो जब satisfied हो जाते थे उनके answers के साथ तो वो उनके साथ connect कर पाते थे और Islam को join कर लेते थे तो इस तरह से जो different culture के लोग थे different religion के लोग थे वो एक होना शुरू हो जाते है अब ये सारी जो बाते बताते थे लोग उन scholars को उलेमास कहा जाता था जो religious scholars थे जो लोगों की curiosity को शान्त कर रहे हैं उनके answers दे रहे हैं religious questions के answers दे रहे हैं वो scholars religious scholars उलेमास कहलाते थे और वो जिस तरह की भी knowledge देते थे उस knowledge को इल्म कहा जाता था अब इनको ये knowledge कहां से आती थी इनको ये knowledge आती थी कुरान से जो की एक पवित्र book है holy Quran है तो वो Quran book को study करके इन लोगों को वो सारे इल्म या वो सारी knowledge मालूम होती ही थी जो उलेमास लोगों सभी को देते थे इनके अलावा उन्होंने और कहां से सीखा अच्छी और बुरी चीजे और जो knowledge थी वो उन्होंने सीखा था प्रॉफिट मुहम्मद के जो भी behaviors थे उन पे जो भी activities वो करते थे जिस तरह से बताते थे जिन चीजों को वो अच्छा या बुरा बताते थे उन चीजों को के basis प पे कुछ चीजे बताई जाती थी है ना तो यह जो behavior था प्रॉफिट का उसको सुनना कहा जाता था ठीक है तो इनका behavior और कुरान इन दोनों के basis पे ही religious scholars लोगों को इल्म या knowledge दिया करते थे ठीक है अब इस time पर the ulema in medieval times devoted themselves to writing तफसीर and documenting मोहमत's authentic hadith मोहमत साहब ने बहुत सा ग्यान दिया था लोगों को जो भी messages दिये तो उसको hadith कहा जाता है ठीक है तो यह जो उले मास थे इन्हें पता था कि अभी तो हम औरली सबको सारी चीजे बता पा रहे हैं ठीक है एक time आएगा जब औरली दे पाना possible नहीं होगा एक साथ हम बहुत सारी लोगों को औरली नह जिस थे उन लोगों को उसको तफसीर कहा गया जब इसे write down कर लिया गया और मोहमद साहब का जो hadith था यानि उनके जो messages थे उसको भी documentation कर दिया गया उसको भी लिग दिया गया ताकि जादा से जादा तक लोगों के पास तक वो पहुँच सके इनके लावा body of law या शरिया भी कि एक नियम बनाना ठीक है जिसको शरिया कहा गया उस नियम को और कहा गया कि ये नियम कैसा है ये एक straight path होगा सीधा रास्ता होगा जिसके थूँ लोग क्या कर सकते हैं connect कर सकते हैं खुद को God के साथ है ना एक straight path बताएगे कि अगर हम इस straight path पर चलते हैं ये यही चीजे कर आते हैं तो हम God के साथ connect कर पाएंगे तो ये चीजे भी उस टाइम पर शुरू हुई आप God से related rituals बताएगे rituals का मतलब यहां पर इबादत यानि worship से है कुछ worship के लिए यानि कुछ इबादत के लिए rituals भी बताएगे कि हम अगर इस तरह के rituals करते हैं इस तरह के रिती रिवाज पूजा पाट करते हैं यानि इबादत करते हैं तो हम God के साथ connect कर पाएंगे हैं तो ये सारी चीज इसके अलावा जो humanity के लिए work बताए गया social affairs के लिए जिसे मुआमलफ कहा गया और इसमें कहा गया कि लोगों की help करना लोगों को अच्छा करना अगर हम ये कर रहे हैं तो ह इसी चीजे भी उस टाइम पर society में ये जो religious scholars थे उन लोगों ने spread किया इसके अलावा इस टाइम पर Islamic law भी फ्रेम किया गया और क्योंकि आने वाला जो टाइम था वो थोड़ा सा जादा और जादा complex increase होने वाला था जैसे जैसे urbanization हो रहाता है ना तो अब कुरान और हदीद के true लोगों को सारी चीजे बता पाना थोड़ा सा difficult हो रहा था इसके लिए उन लोगों ने क्या कि इसलाम में जो भी चीजे बताई गई थी उनके basis पे laws बनाना शुरू कर दिया कि जब laws बन जाएगा तो लोग उसको follow करने लगेंगे यानि Islamic जो भी system है उसको follow करना शुरू कर देंगे ठीक है तो कुछ laws भी बनाए गए कुछ नियम और कानून भी बनाए गए इनके अलावा four schools of laws भी बनाए गए जि साफी एंड हैंबली ये चार schools of laws बनाए गए थे और हर जो नेम यहां पर आया है वो leading jurist फकी के नाम के साथ बन के आया है ठीक है इनके अलावा जो शरिया यानि शरिया क्या था कि जो एक बताए गया तो ये काग्या कि शरिया जो है यानि वो जो इस ट्रेट पात है जब हम उसके through जाते हैं तो जो वो किस चीज पर based था वो legal issues पर based था जो कि सुनी सोसाइटी है न मुस्लिम में दो सोसाइटी बन चुकी थी ना सियाज और सुनी तो ये जो सुनी सोसाइटी थी उनके legal issues के basis पे शरिया भी उस टाइम पर बना दी गई थी कि ये शरिया को भी सबको follow जो करना है सरिया भी rules थे ये बना दिये गए थे जिसमें कुछ जो rules बताए गए थे वो हर तरह के जो personal status थे उनके basis पे भी बहुत सारे नियम और कानून बताए गए थे और other basis थे उन पे भी तो जैसे personal में कि लोगों के marriage को लेकर क्या rule होगा लोगों को divorce को लेकर क्या rule होगा inheritance of property का क्या system होगा मतलब कुछ भी जो भी personal issues होते हैं उनसे related भी बहुत सारे matters पर rules और laws बना दिये गए थे शरिया के through शरियास में जो भी rules होते थे उनको final करने से पहले तक कोशिश की जाती थी कि हर तरह के जो भी regions है वहाँ पर इसको भी accept किया जाए हर तरह के जगह पर लोग अलग अलगते रहे थे तो उनको भी वह सारी चीज़े accept हो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए जो शरियास में laws बनाये जाते थे वो होता था ठीक है अब इस time पर जो भी matters होते थे जहां पर कोई भी तरह का injustice दिखाई दे रहा है कोई भी matter है कोई भी तरह का conflict है कुछ भी create हो रहा है लड़ाई जगडा उनको solve करने के लिए काजीज को भी appoint किया जाता था state level पर काजीज यानि judges होते थे वो एक तरह से और इनको state पर हर state में हर city के अंदर हर locality में इनको appoint किया जाता था जो की arbitrary यानि जो punch होते हैं ग्राम प्रधान जैसे आज के time पर होते हैं उस तरह से local level पर भी local level पर भी जो भी disputes हो रहे हैं conflict हो रहे हैं उनको भी solve करने के लिए appoint किया जाता था और ये किन rules के through जो भी justice बताते थे वो करते थे वो शरिया के through शरिया क्या जो law और नया order बताया गया था है ना Islamic law जिसको शरिया कहा गया था तो उनी शरिया के basis पर ही वो काजी जो होते थे वो अपना judgment बताते थे इनके अलावा इस time पर कुछ religious mind के लोगों का भी group था जो क बहुत ज़्यादा धार्मिक थे ये दिखाई देते हैं medieval Islamic time पर इनको सूफी कहा जाता है ये कुछ ऐसे लोग थे जिनको बहुत ज़्यादा personal knowledge थी God के बारे में ठीक है जिसमें ये पूरी तरीके से एकदम तलीन होते थे भावुक होते थे थोड़े से रहश्यवादी होते थे मिस्टिसिजम के साथ होते थे और मतलब ये पूरी तरीके से God के devotees होते थे ठीक है ऐसे ग्रुप को सूफी कहाल जाता था ठीक है इनका मानना था सूफी का मानना था कि जो अगर वो God से connect करना चाहते हैं तो वो music और dance के थूँ God के साथ connect कर सकते हैं ये मानते थे कि love के थूँ प्यार के थूँ compassion के थूँ God के साथ connect कर सकते हैं साथी साथ पर ये idea of oneness of Gods को भी मानते थे क्योंकि ये भी muslims group से ही belong करने वाले लोग थे पर ये बहुत जादा religious mind के लोग होते थे तो ये भी one God के concept पर ही work करते थे और इनका ये भी मानना था कि human soul जो है उसका maker God है मतलब God ने ही human soul बनाया है और हमारा जो aim होना चाहिए वो होना चाहिए कि हम souls यानि हम human souls का aim होना चाहिए कि हम एक time ऐसा है जब हम God के साथ यानि हमारे maker के साथ connect कर सके और उसी में unite हो जाए उन्हीं के साथ जुड़ जाए और इसी जो चीज थी जो intense of love God के लिए उन्होंने बताए इसको इश्क कहा जाता था और साथ में इन्होंने बताया कि जब हम God को बहुत जादा याद करेंगे बहुत जादा connect करने की कोशिश करते हैं बिलकुर सांत मन के साथ love के साथ तो हम God के साथ unite हो जाते हैं जुड़ जाते हैं उन्होंने बताया कि इस तरीके से हम God के साथ मिल सकते हैं जुड़ सकते हैं इसी टाइम पर एक वुमेन सेंट थी जिनका नाम था राबिया और बसरा ये बसरा नाम के प्लेस से भी लॉंग करती थी 891 के टाइम पर बताया जा रहा है इनका टाइम इन्होंने बहुत सारे पोयम्स भी लिखे गौड के उपर अल्ला के उपर इनके अलावा बाइजित पि फना हो जाने के लिए फना का मतलब होता था कि खुद को गौड के साथ सबमर्ज करतो बिल्कुल मिल जाओ मतलब गॉड को इतना जदा इमेजिन करलो इतना जदा गौड के साथ कनेक्ट करने की कोशिश करलो meditation के दुरू कि ऐसा फील हो कि हम God के ही पार्ट हैं सबमर्ज हो जाएं उसी में मिल जाएं इसे फना कहा गया तो उन्हों ने इस चीज की भी बहुत जादा importance बताई गई गे मानते थे कि जो devotion का method होता है पूजा पार्ट का जो भी ritual करने का तरीका होता है जिससे हम God के साथ सबमर्ज हो सकते हैं वो था शमा शमा का मतलब होता था musical concerts music के थूँ गीत संगीत के थूँ हम God के साथ connect हो सकते थे हैं तो यही जो musical concerts हो रहते करते थे वो उसको समा नाम दिया गया और यह जो songs होते थे यह बहुत जादा इमोशनल सॉंग्स होते थे लव और पैशन पर बेस्ट हुआ करते थे यह जो नया मुस्लिम ग्रुप था सूफिज का यह ओपन था सभी के लिए हर तरह के लोग बिना किसी भी रिलीजिस एफिलेशन के सभी इसके साथ जोड़ सकते थे सभी के लिए यह ओपन था कोई भी जेंडर का स्टेटस या किसी भी इस्टेटस नहीं पर नहीं था हर तरह के लोग जोड़ सकते थे मेल फीमेल अमीर गरीब हर तरह के लोग चाहे वो मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो सभी तरह के लोग सूफिजम में आ सकते थे धुलनन मिस्री जिनका टाइम 861 बताया जाता है इनका जो ग्रेव है यानि इनकी जो कबर है आज के टाइम पर भी इजिप्ट के पिरामिट के पास है सुरक्षी थे पाई जाती है और ये बताया जाता है कि ये जो अपवासित कैलिफ थे अल्प मतवक्किल उनके टाइम के है और इन्हों ने ये भी बताया है कि इनको जो ट्रूल इसलाम के बारे में कि सच में इसलाम है क्या एक ओल्ड विमन से पता चला है तो इस तरह से जो सूफिजम है उसको पाया जाता है कि सूफिजम भी उस ताइम पर बहुत जोड़ से बहुत जादा अच्छे तरीके से एक्टिव ग्रूप था जो की लोगों को अपने साथ कनेक्ट कर रहा था जोड़ आता और एक नए तरीके से गॉड के साथ कनेक्ट करने की बात कर रहा था अब इस टाइम पर जो सूफी थे वो बहुत जादा पॉपिलरिटी को गेन कर रहे थे बहुत जादा पॉपिलर हो गए थे बहुत जादा लोग इनके साथ कनेक्ट कर रहे थे जिसके वज़े से जो और्थोडॉक्स इसलाम थे यानि जो इन से पहले के जो अभी तक हमारे इस चैलेंजेज भी फेस करने पड़े अब लोग इनकी पॉपिलारिटी की वज़े से बहुत से लोग सूफिजम की तरफ भी जा रहे थे यानि जो इसलामिक वर्ड था जहां पर अभी हमने देखा कि पूरा इसलाम पहले एक ग्रूप था फिर यह डिवाइड हुआ सियाज और स अब सूफी की तरफ कनवर्ट हो रहे हैं तो यह तीसरा ग्रूप बनता हुआ दिखाई दे रहा था जो कि और्थोड़क्स इसलाम के लिए चैलेंज था इस टाइम पर जो गॉड का अल्टरनेटिव वीजन था उसको ध्यान में रखते हुए जो इसलामिक फिलोसफर्स और साइंटिस्ट लोग थे उन लोगों ने बहुत सारी जो मतलब राइटिंग वर्क भी किया इस टाइम पर तो ग्रीक फिलोसफी और साइंस से इंफ्लूएंस्ट होकर उस टाइम पर बहुत सारा राइटिंग वर्क किया गया 7th century के टाइम पर In the schools of Alexandria, Syria and Mesopotamia, once part of Alexander's empire, Greek philosophy, mathematics and medicine were taught along with other subjects इस टाइम पर जो schools, colleges थे वहां पर mathematics, medicines, Greek philosophy भी पढ़ाई जानी शुरू हो गई क्योंकि इस टाइम पर Greek philosophy भी बहुत जादा flourish हो रही थी और spread हो रही थी इस टाइम पर जो उमयाद और अबासित स्केलिफ्स थे, इन लोगों ने translation work पर भी बहुत जादा focus किया और Greek और Syrian books का Arabic language में भी translation कराया गया था तो जो Greek और Syrian books थी उन सब को जब Arabic में change कराया गया तो अब Arab के लोग यानी जो यहाँ के लोग थे उन लोगों ने भी Greek culture को या Syrian culture को भी अच्छा Syria के culture को भी अच्छे से समझ पाए तो इस टाइम पर ये एक translation की जो activity थी वो बहुत ही well organized activity हो गई थी Al-Mamun के time पर जो की बहुत ज़्यादा support करते थे इस तरह के work को इनके अलावा Aristotle यानी अरस्तु का कुछ work जिसमें the elements of Euclid and Ptolemies Al-Magist जो की बहुत ही इनका important एक work है जिसको Arabic reading का भी बहुत जादा साथ मिला आरब के लोगों ने भी इसको बहुत जादा attention दिया इनके अलावा कुछ Indian works थे astronomy, mathematics और medicine के जिनको translate किया गया इस time पर Arabic time पर है ना इसी same period में तो ये जो time था है ना इस time पर हम ये भी देख रहे हैं कि जो philosophy है science है किया किसी भी तरह का जो work था जो दूसरे languages में थे जो दूसरे culture पर based थे उनको change करके Arabic language में भी change किया गया जिससे आरब के लोगों ने भी बह बहुत कुछ सीखा तो जब हम different countries के जो भी books है उनको translate करके या किसी भी way में पढ़ते हैं सीखते हैं सुनते हैं तो हम उनके culture से कही ना कई influenced हो जाते हैं उसका आसर हमेरे उपर भी देखने को मिलता है तो same यहाँ पर हुआ अब जो cultural जो effect पढ़ने थे लोगों के उपर वो भी पढ़ने शुरू हो गए तो तो यहां का culture अब diversity वाला culture होने लगता है तो यह था सब कुछ हमारे जो Islamic word था उसके culture के बारे में अब next class में हम यहां के कुछ writing work के बारे में भी पढ़ेंगे और यह हमारा last topic होगा यह हमारा last class होगा इस chapter का clear in homework you have to frame 15 questions with answers and send it in your google classroom timely time से अपने homework को submit कर देना है Google classroom में okay now we will meet in our next class till then take care and have a nice day